हेलो बच्चों, CLASS6 mathematics Chapter6 Integers Part1। पहले हम इंटीजर्स का बेसिक इंट्रोडक्शन देखते हैं, लेकिन इंटीजर से पहले हमने पढ़ा था नेचुरल नंबर्स के बारे में। नेचुरल नंबर्स क्या हैं? 1 2 3 4 5 6 गोज ऑन, जिसे हम काउंटिंग नंबर्स भी कहते हैं। अब इसी कलेक्शन के अंदर हम ज़ीरो को भी अगर इंक्लूड कर लेते हैं तब हमें एक और नया कलेक्शन मिलता है जिसे हम कहते हैं whole numbers. Whole numbers start from 0 और उसके बाद 1 2 3 4 बाकी सारे नेचुरल नंबर्स उसमें आ जाते हैं। अब होल नंबर्स से भी बड़ा जो कलेक्शन है वो कलेक्शन है इंटीजर्स, जिसमें होल नंबर्स के साथ साथ नेगेटिव नंबर्स भी हैं। यानी कि इस कलेक्शन के अंदर 0 1 2 3 4 5 6 जो भी नंबर्स हैं वो तो हैं ही, उसके अलावा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five and goes on. ये पूरा का पूरा जो कलेक्शन है ये कहलाता है इंटीजर। इस कलेक्शन के अंदर 1 2 3 4 5 ये सारे पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और minus one, minus two, minus three, minus four ये सब नेगेटिव इंटीजर्स कहलाते हैं। अब प्रैक्टिकल लाइफ में हम इन्हें कहाँ यूज़ करते हैं? जैसे हमें सी लेवल के ऊपर की हाइट लेनी है तो वो पॉजिटिव नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है, और जैसे जैसे हम नीचे आते रहते हैं वैसे वैसे हम सी लेवल के सरफेस पे पहुंचते हैं तो वो ज़ीरो लेवल होता है, और उससे नीचे अगर चले जाते हैं then height is represented by a negative number. जैसे जैसे हम डेप्थ में जाते हैं तो वो हाइट नहीं डेप्थ कहलाती है वर्ड, तो वो नेगेटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट किया जाता है। या हम ये कह सकते हैं कि किसी ने कुछ अर्न किया, पैसे कमाए, तो उसे हम पॉजिटिव साइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और जब उसने खर्च किया तो नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सिमिलरली टेम्परेचर अगर ज़ीरो डिग्री के ऊपर है तो वो पॉजिटिव साइन से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, और टेम्परेचर जब ज़ीरो डिग्री से नीचे होता है तो नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए टेम्परेचर किसी जगह का 10 डिग्री बिलो ज़ीरो है तो हम उसे माइनस टेन डिग्री सेल्सियस लिखते हैं। कहीं का टेम्परेचर अगर 5 डिग्री अबव ज़ीरो है तो उसे हम प्लस फाइव डिग्री सेल्सियस लिख सकते हैं। तो जहाँ कहीं भी हमें चीज़ें बढ़ानी है, ऊपर की ओर जाना है, तो जनरली हम प्लस की ओर जाते हैं, पॉजिटिव साइन, और जब हमें नीचे की ओर जाना होता है तो वो माइनस साइन से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। Now let us start representation on number line. मान लीजिए आपके पास ये नंबर लाइन है, उस नंबर लाइन के बीचों बीच में है ज़ीरो। ज़ीरो एक न्यूट्रल वैल्यू है। ज़ीरो से बड़ी जो वैल्यूज़ हैं हम देख रहे हैं 1 2 3 4 5 6, ये मैंने 6 तक बनाया है और उसके आगे एरो लगाया है। This arrow represents कि नंबर्स कभी ख़त्म नहीं होते हैं, it goes infinitely in that direction, और ये सारे पॉजिटिव इंटीजर्स हैं।
और जब हम लेफ्ट के साइड जा रहे हैं ज़ीरो से तो हम देख रहे हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ये सारे नेगेटिव इंटीजर्स हैं। यहाँ पर भी एरो है, ये शो करता है कि नेगेटिव इंटीजर्स भी ख़त्म नहीं होते, they also go up to minus infinity. जैसे जैसे हम राइट साइड की ओर जाते हैं वैल्यूज़ बढ़ती रहती हैं, और जैसे जैसे हम लेफ्ट की साइड जाते हैं वैल्यू डिक्रीज होती है, घटती रहती है। जैसे वन से बड़ा है टू, टू से बड़ा है थ्री, थ्री से बड़ा है फोर, दैट मीन्स जैसे जैसे हम राइट साइड पे जा रहे हैं वैल्यू बढ़ रही है। वैसे ही लेफ्ट साइड पे जब हम जाते हैं तो वैल्यू घटती है। टू से छोटा है वन, वन से छोटा है ज़ीरो, ज़ीरो से छोटा है माइनस वन, माइनस वन से छोटा है माइनस टू, माइनस टू से छोटा है माइनस थ्री। तो हम ये देख रहे हैं कि minus three is less than minus two, minus two is less than minus one, minus one is less than zero, zero is less than one, one is less than two, two is less than three and goes on. So collection of integers को हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर लिखें तो पहले हम डैश डैश लगाते हैं टू शो कि वहाँ पर और नेगेटिव इंटीजर्स हैं, फिर minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five और फिर डैश डैश डैश। ये डैश शो करता है कि पॉजिटिव डायरेक्शन में भी काउंटिंग आगे जा रही है। तो हमने देखा कि every positive integer is larger than negative integer. Positive integers बड़े होते हैं, नेगेटिव इंटीजर्स छोटे होते हैं। Zero is less than every positive integer. Zero positive integers से छोटा होता है, but zero is larger than any negative integer. Negative integers zero से छोटे हैं, दैट मीन्स ज़ीरो सारे नेगेटिव इंटीजर्स से बड़ा है। Zero is neither a negative integer nor a positive integer. Zero को हम नेगेटिव या पॉजिटिव की कैटेगरी में नहीं रखते हैं। ज़ीरो ना तो नेगेटिव है और ना ही positive. Farther a number from zero on the right, larger its value. Zero से कोई नंबर राइट साइड पर जितना ज़्यादा दूर है उतनी ही उसकी वैल्यू ज़्यादा है, और कोई नंबर लेफ्ट साइड पे ज़ीरो से अगर ज़्यादा दूर है तो उसकी वैल्यू उतनी ही छोटी हो जाती है। Now let us start exercise 6.1. Question number 1. Write opposites of the following. आपको इनके ऑपोजिट्स लिखने हैं। सबसे पहला है इंक्रीज इन वेट। अब इंक्रीज का ऑपोजिट क्या होता है? डिक्रीज। तो हम लिख सकते हैं डिक्रीज इन वेट। बी में आपको दे रखा है 30 किलोमीटर नॉर्थ, तो नॉर्थ का उल्टा हम क्या लिखेंगे? South. So will write 30 kilometre south. C में आपको दे रखा है 80 मीटर ईस्ट, ईस्ट का उल्टा हम करेंगे west, so will write 80 metre west. मगर किसी किसी एडिशन की बुक में सी पार्ट में 326 बीसी दे रखा है, तो जिस किसी की बुक में 326 बीसी दे रखा हो तो बीसी का उल्टा एडी कर देना। BC is before Christ, AD is Anno Domini, so आप बीसी का उल्टा एडी करके भी लिख सकते हैं। डी पार्ट में है लॉस ऑफ रुपीज 700। लॉस मतलब नुकसान, तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? प्रॉफिट या गेन। तो यू कैन राइट गेन और प्रॉफिट ऑफ रुपीज 700। ई में आपके पास है 100 metre above sea level. Above sea level, above का उल्टा क्या होता है? बिलो, तो हम इसका लिखेंगे 100 metre below sea level. Question number 2, represent the following numbers as integers with appropriate sign. A, an aeroplane is flying at a height 2000 meter above the ground. मैंने आपको बताया था ना, जब हाइट हम ऊपर की ओर नापते हैं तो पॉजिटिव डायरेक्शन ली जाती है, तो इसे हम लिखेंगे पॉजिटिव 2000 यानी कि प्लस 2000 मीटर्स। बी में आपको दे रखा है a submarine is moving at a depth 800 metre below the sea level. जो सी लेवल से नीचे की हाइट्स होती हैं जिसे हम डेप्थ कहते हैं, वो नेगेटिव डायरेक्शन होती है, तो हम इसे लिखेंगे minus eight hundred. C, a deposit of rupees two hundred. Two hundred rupees हमने डिपॉजिट किया है, जमा किया है, बढ़ाया है, so it will be positive 200, तो हम लिखेंगे plus 200। D, withdrawal of rupees 700, सात सौ रुपये उसमें से निकाल लिए हैं, मतलब कम कर दिया है, so it will be minus seven hundred. Question number 3, represent the following numbers on a number line. सबसे पहले आपको नंबर लाइन ड्रॉ करना है और इन नंबर्स को रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले प्लस फाइव, तो हमने नंबर लाइन बनाया और क्योंकि ये पॉजिटिव है तो हम ज़ीरो से राइट साइड की ओर चलेंगे और 5 पर एक सर्कल बना देंगे टू शो कि यहाँ पर हमने प्लस फाइव को मार्क किया है। अब माइनस टेन शो करना है तो उसके लिए भी हम एक नंबर लाइन बना लेते हैं और माइनस टेन पर सर्कल कर देते हैं। सी में आपके पास है plus eight, again we have made a number line और इसमें 8 पे सर्कल कर देते हैं। माइनस वन बनाना है, नंबर लाइन बनाएंगे और माइनस है तो नेगेटिव डायरेक्शन मतलब लेफ्ट साइड पे जाएंगे और माइनस वन पे सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट इज माइनस सिक्स, सबसे पहले ड्रॉ द नंबर लाइन और फिर माइनस सिक्स पे हम सर्कल लगा देते हैं।
Question number 4. Adjacent figure is a vertical number line representing integers. Observe it and locate the following points. A. If point D is plus 8, then which point is minus 8? इस नंबर लाइन में देखिए डी पे प्लस एट दे रखा है तो उसके नीचे नेचुरली सेवन आएगा, फिर सिक्स, फिर five, four, three, two, one, zero. O point पे ज़ीरो है और उसके नीचे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, minus nine और लास्ट पॉइंट है ई माइनस टेन। तो हम देख रहे हैं माइनस एट जो है वो पॉइंट एफ पे आ रहा है। So we will write here F. B part में आपको दे रखा है is point G a negative integer और अ पॉजिटिव इंटीजर। तो हम देख रहे हैं जी तो ज़ीरो से कम है, तो जो वैल्यू ज़ीरो से कम है वो नेगेटिव ही होगी। So we will write negative integer. C, write integers for points B and E. B हम देख रहे हैं कि उसकी वैल्यू फोर है, so we will write B is at plus four. और हम ई की वैल्यू तक जाएंगे तो ज़ीरो से नीचे जाएंगे तो हम देखेंगे ई की वैल्यू माइनस टेन है। So will write B is at plus four and E is at minus ten. D part पे चलते हैं। Which point marked on this number line has the least value. अब हम ऊपर से नीचे जा रहे हैं, सबसे बड़ी वैल्यू डी की है तो सबसे नीचे जो वैल्यू होगी वही सबसे छोटी है। So E has the least value, तो हम लिख देंगे ई। इसके बाद ई पार्ट में आपके पास है arrange all the points in decreasing order of value. आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, ये तो पहले से ही अरेंज्ड है। नंबर लाइन में ऊपर से नीचे जैसे जैसे आओगे आपको वैल्यूज छोटी होती जाएंगी। सबसे बड़ी वैल्यू है डी, फिर है सी, फिर B, A, O, H, G, F, E. इसमें सबसे बड़ी वैल्यू डी है और सबसे छोटी E. Question number 5. Following is the list of temperatures of 5 places in India on a particular day of the year. We have been given place and its temperature. A. Write the temperatures of these places in form of integers in the blank column. ये जो साइड में आपको ब्लैंक कॉलम दे रखा है इसमें इन वैल्यूज़ को इंटीजर फॉर्म में लिखना है। तो सबसे पहला प्लेस है सियाचिन और इसका टेम्परेचर आपको दे रखा है 10 डिग्री सेल्सियस बिलो 0 डिग्री सेल्सियस, मतलब 0 से 10 डिग्री कम। तो हम यहाँ लिखेंगे माइनस टेन डिग्री सेल्सियस।
Shimla का टेम्परेचर आपको दे रखा है two degree Celsius below zero degree Celsius. Zero से दो degree come, so we will write minus two degree Celsius. Third is Ahmedabad, thirty degree Celsius above zero degree Celsius. Zero degree से थर्टी डिग्री ऊपर, मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो it will be plus thirty degree Celsius. Plus लगाना कंपलसरी नहीं है तो हम सिर्फ थर्टी डिग्री सेल्सियस लिख देंगे। Delhi twenty degree Celsius above zero degree Celsius, zero degree से ट्वेंटी डिग्री ऊपर, तो it will be twenty degree Celsius. Next is Srinagar, five degree Celsius below zero degree Celsius. Zero से फाइव डिग्री कम है, नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो we will write minus five degree Celsius. अब ए पार्ट तो हो गया, अब बी पार्ट पे चलते हैं। बी में we have following is the number line representing the temperature in degree Celsius. Plot the name of the city against its temperature. आपको बुक में नंबर लाइन दे रखा है, आपको टेम्परेचर्स पर सिटीज़ के नाम लिखने हैं। तो हम देख रहे हैं माइनस टेन डिग्री था सियाचिन, तो will write on minus ten degree Siachen. Minus five degree we have Srinagar, minus two degree we had Shimla, then twenty degree it was Delhi and thirty degree was Ahmedabad. तो हमने ये सारे नाम नंबर लाइन पर लिख दिए। C, which is the coolest place. तो इस नंबर लाइन पे हम देख रहे हैं सियाचिन का टेम्परेचर सबसे कम है, तो वही सबसे कूलेस्ट प्लेस है, तो we will write Siachen. D, write the names of the places where temperatures are above ten degree Celsius. Ten degree Celsius से ज़्यादा यहाँ पर दिल्ली और अहमदाबाद में हमें दिखाई दे रहा है, so will write Delhi, it is twenty degree Celsius and Ahmedabad it is thirty degree Celsius. Question number six, in each of the following pairs which number is to the right of the other on the number line. इसमें हमें नंबर लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है, बिना नंबर लाइन बनाए ही हमें बताना है कि कौन सा नंबर लेफ्ट साइड पे है और कौन सा नंबर राइट साइड पे। नंबर लाइन पर जो नंबर राइट पे होता है वो बड़ा होता है, जो नंबर लेफ्ट पे होता है वो छोटा होता है। तो हम इसमें देख लेंगे कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा। जो बड़ा है वो राइट साइड पे होगा, जो छोटा है वो लेफ्ट साइड पे होगा। जैसे ए पार्ट में आपको दे रखा है टू एंड नाइन। अब टू और नाइन में टू छोटा है नाइन बड़ा है, तो नाइन राइट साइड पे होना चाहिए, तो we will write nine lies on the right of two on the number line.
बी में आपके पास है minus three and minus eight. अब इसमें माइनस थ्री और माइनस एट में कौन सा बड़ा है? माइनस थ्री बड़ा है, क्योंकि नेगेटिव डायरेक्शन में वैल्यूज उल्टी हो जाती हैं, क्योंकि माइनस वन के लेफ्ट में है माइनस टू, माइनस टू के लेफ्ट में है माइनस थ्री, माइनस थ्री के लेफ्ट पे है माइनस फोर, फिर माइनस फाइव, तो हम लेफ्ट साइड पे जा रहे हैं तो लेफ्ट साइड पे वैल्यू डिक्रीज होती है, तो माइनस थ्री के लेफ्ट साइड पे आता है minus eight, minus three right पे है, माइनस एट लेफ्ट पे है। C zero and minus one, zero सारे नेगेटिव इंटीजर्स से बड़ा है तो माइनस वन से भी बड़ा ही है, so zero lies on the right. D minus eleven and ten, positive numbers are greater, ten बड़ा है, so ten lies on the right, minus eleven of course left side पे होगा। E minus six and six, six बड़ा है क्योंकि वो पॉजिटिव इंटीजर है, so six lies on the right. F one and minus hundred, negative integer है माइनस हंड्रेड तो वो छोटा ही होगा, वन बड़ा है, तो one lies on the right. Question number seven, write all the integers between the given pairs, write them in the increasing order. आपको इसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में मतलब असेंडिंग ऑर्डर में छोटे से बड़ा लिखना है। A zero and minus seven, zero और माइनस सेवन के बीच के इंटीजर्स हमें लिखने हैं, तो we will write minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one. क्योंकि हमें बिटवीन लिखना था तो मैंने ज़ीरो और माइनस सेवन नहीं लिखा। B minus four and four, minus four से बड़ा है minus three, then minus two, then minus one, then zero, one, two, three. C में आपके पास है minus eight and minus fifteen, इसमें छोटा माइनस फिफ्टीन है तो हम उसके बाद से शुरू करते हैं। माइनस फिफ्टीन के बाद आता है minus fourteen, then minus thirteen, then minus twelve, minus eleven, minus ten, minus nine और फिर उससे बड़ा आएगा माइनस एट। माइनस एट मैंने नहीं लिखा बिकॉज हमें बिटवीन लिखना था ना, तो उन दोनों नंबर्स को मैंने इंक्लूड नहीं किया। डी पार्ट में आपके पास है minus thirty and minus twenty three. Minus thirty के बाद आता है minus twenty nine, then minus twenty eight, minus twenty seven, minus twenty six, minus twenty five, minus twenty four.
Question number eight. A, write four negative integers greater than minus twenty. Minus twenty से बड़ा आपको इंटीजर लिखना है तो माइनस ट्वेंटी से जस्ट बड़ा है माइनस नाइनटीन, उससे बड़ा है माइनस एटीन, उससे बड़ा है माइनस सेवनटीन, फिर माइनस सिक्सटीन, फिर आप आगे जाओगे तो माइनस वन तक जाओगे। माइनस वन सबसे बड़ा नेगेटिव इंटीजर है। तो मैंने यहाँ पर चार तो लिख दिए हैं, minus nineteen, minus eighteen, minus seventeen, minus sixteen. इसके अलावा माइनस फिफ्टीन से लेकर माइनस वन तक आपको और कोई नेगेटिव इंटीजर अगर अच्छा लग रहा है तो आप वो लिख सकते हो। Any four you can write. B, write four integers less than minus ten. Minus ten से छोटे आपको लिखने हैं तो माइनस टेन से छोटा है माइनस इलेवन, उससे छोटा है माइनस ट्वेल्व, फिर माइनस थर्टीन, माइनस फोर्टीन, और मैंने डैश डैश लगा दिया टू शो कि ये नेगेटिव इंटीजर्स आप जैसे जैसे आगे जा, जाते जाओगे आपको और छोटे छोटे नेगेटिव इंटीजर्स मिलते जाएंगे। Any four you have to write. So we can write minus eleven, minus twelve, minus thirteen, minus fourteen. Question number nine. For the following statements write true or false. If the statement is false, correct the statement. A, minus eight is to the right of minus ten on number line. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो नंबर बड़ा होता है वो राइट साइड पे होता है, जो छोटा होता है वो लेफ्ट साइड पे होता है। तो माइनस एट और माइनस टेन में माइनस एट बड़ा है तो वो राइट साइड पे आएगा, तो it is true. B, minus hundred is to the right of minus fifty on number line. अब माइनस हंड्रेड तो छोटा है, वो राइट साइड पे नहीं हो सकता, it is false. Minus hundred is to the left of minus fifty on number line, छोटा नंबर लेफ्ट साइड पे होता है। C, smallest negative integer is minus one. Minus one सबसे बड़ा नेगेटिव इंटीजर है, स्मॉलेस्ट नहीं है, तो it is false, it is greatest negative integer. So we'll write greatest negative integer is minus one. D, minus twenty six is greater than minus twenty five. गलत, माइनस ट्वेंटी फाइव बड़ा है, माइनस ट्वेंटी सिक्स छोटा है, so it is false. Minus twenty six is smaller than minus twenty five. Question number ten. Draw a number line and answer the following. A, which number will we reach if we move four numbers to the right of minus two? आप माइनस टू से चलना शुरू करेंगे और चार नंबर्स राइट की ओर मूव करेंगे। तो इस माइनस टू से हम चार नंबर राइट की ओर मूव करते हैं तो हम कहाँ पहुँचते हैं? हम पहुँचते हैं प्लस टू पे। तो we will write we will reach at plus two, और प्लस टू को हम सिर्फ टू भी लिख सकते हैं।
B, which number will we reach if we move five numbers to the left of one? तो सबसे पहले हम नंबर लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। अब वन से हमें लेफ्ट साइड पे जाना है फाइव नंबर्स, तो हम फाइव नंबर्स लेफ्ट पे जाते हैं तो कहाँ पहुँचते हैं? Minus four. We will reach at minus four. C, if we are at minus eight on the number line, in which direction should we move to reach minus thirteen? Number line पर अगर आप माइनस एट पे हो तो आपको जाना पड़ेगा टुवर्ड्स लेफ्ट, क्योंकि माइनस थर्टीन छोटा है तो you have to move towards left. D, if we are at minus six on the number line, in which direction should we move to reach minus one? तो नंबर लाइन पर अगर आप माइनस सिक्स पे हो, आपको माइनस वन पे जाना है, माइनस वन उससे बड़ा है तो बड़े की ओर जाने के लिए आपको राइट साइड पे जाना पड़ता है। We will move towards the right. So यहाँ पर आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। अपने अगले वीडियो में मैं आपको अगला टॉपिक एक्सप्लेन करूँगी। Until then, bye.